हिंदी साहित्य सागर चैनल में आप सबका स्वागत है। मेरा नाम जंगीर सिंह है। आज हम हिंदी साहित्य के महत्वपूर्ण टॉपिक पर बात करने वाले हैं। इससे पहले यदि आपने मेरी इस टॉपिक से संबंधित पहली वीडियो नहीं देखी है तो पहले उसे देख लें। उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यदि आप इस चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना मत भूलें।
आज हम करने वाले हैं जयशंकर प्रसाद जी की कविताओं का सार। और हमारे सिलेबस में इनकी दो ही कविताएं हैं। एक तो है आंसू, दूसरी है प्रेम पथिक। प्रेम पथिक। तो पहली करते हैं आंसू। इस कविता में प्रसाद जी के जीवन की वेदना की स्मृतियाँ हमें आंसू में मिलती हैं। आंसू का अर्थ होता है रोना। तो जयशंकर प्रसाद जी के जो जीवन में दुख थे, दर्द थे, वेदना थी, उनकी स्मृतियाँ, स्मृतियाँ होता है यादें, उनकी स्मृतियाँ आंसू बनकर टपकती हैं उनके जीवन में। दोबारा मैं फिर रिपीट करने वाला हूँ, क्योंकि आंसू कविता का सार हम कर रहे हैं, तो आंसू के अर्थ आपको पता होना चाहिए। आंसू का अर्थ होता है रोना। तो जयशंकर प्रसाद जी जो लेखक हैं, खुद कवि हैं, उनके पूरे जीवन में जो दुख था, दर्द था, वेदना थी, वह अपनी वेदना को, दुख को याद करके, स्मृतियाँ होता है याद करके आंसू बहा रहे हैं और उसी का ही जिक्र आंसू कविता में वह करते हैं। वह कहते हैं कि यह कभी वेदना को बढ़ा देती है। उनका कहना है कि जो पुरानी यादें हैं, पुरानी हमारी स्मृतियां हैं, वो मेरे दुख को कभी-कभी तो बहुत ज़्यादा बढ़ा देती हैं, कभी सुख का संचार करती हैं। तो कुछ यादें ऐसी भी हैं जिसे याद करके सुख प्राप्त होता है, आनंद की प्राप्ति होती है। कवि कहता है कि उसके हृदय में व्याकुल रागनी बज रही है। व्याकुल होता है कि उसका हृदय तड़फ रहा है उस दुख से, उस वेदना से, उस कष्ट से।
जो उसके मन को व्याकुल कर रही है। यह उनके मन में उठ रही असंख्य स्मृतियां हैं। तो कवि कहते हैं कि उसके मन में अनेक असंख्य, जिनकी गिनती ही नहीं की जा सकती, स्मृतियां उठती हैं और उसके मन को व्याकुल कर देती हैं, वेदना में बांध देती हैं। लेकिन कुछ ऐसी भी स्मृतियां हैं जिसे याद करके उन्हें सुख की प्राप्ति होती है। कवि को लगता है कि उसकी प्रतिध्वनि की गूंज लौटकर उसी के पास आ जाती है। कवि का मानना है कि उसकी खुद की आवाज़, प्रतिध्वनि, उसकी खुद की आवाज़ गूंजती है। यदि वह बोलते हैं, दुख सुनाते हैं, दर्द सुनाते हैं, तो उसकी खुद की आवाज़ गूंज कर उसी के पास चली जाती है, अर्थात दुख उनका खत्म होने के होने का नाम ही नहीं ले रहा। उसके हृदय में अतीत की स्मृतियों ने छोटी सी नगरी बसा ली है। कवि का मानना है कि उसके हृदय में, उसके मस्तिष्क में छोटी छोटी ऐसी स्मृतियां हैं, पुरानी, अतीत होता है पुरानी, पुरानी ऐसी स्मृतियां हैं कि उन्होंने एक गांव बसा रखा है, एक नगरी बसा ली है, उनकी यादें कभी ख़त्म ही नहीं होती। वह कहते हैं कि मैं रो रो अपने हृदय की पीड़ा को प्रकट करता जाता हूँ। उनका मानना है कि यदि उन्हें दुख व्याकुल करता है, वेदना उन्हें व्याकुल करती है, तो वह रो रो कर अपने हृदय की पीड़ा को प्रकट कर देते हैं, एक कविता में भी लिख देते हैं। कवि कहता है कि मुझे चारों तरफ निराशा के अंधेरे ने घेर लिया है। तो उन्हें लगता है कि उनकी जो वेदना है, उनका जो दुख है, उनका जो कष्ट है, इतना गहरा उन्हें घेर लिया है कि वह निराशा उनके पूरे जीवन में चलती ही जा रही है, कभी खत्म ही नहीं होती और उनके आंसू रुकने का नाम ही नहीं लेती। तो बेटा यह तो था आंसू कविता का सार, केंद्रीय भाव। दूसरा है प्रेम पथिक, बिल्कुल छोटी है वह भी। यह कविता प्राकृतिक सौंदर्य से संबंधित है।
कवि ने संध्या या सवेरे के समय चमेली की बेल पर लगे फूलों की शोभा का वर्णन किया है। तो प्रेम पथिक अर्थात प्रेम पथिक होता है रास्ता, रास्ता, रास्ते में जाने वाला व्यक्ति, प्रेम होता है प्यार करने वाला व्यक्ति। तो इन्होंने जो प्रकृति का रास्ते में जाते समय प्रकृति का चित्रण किया है, सौंदर्य प्रकृति का, अति सुंदर प्रकृति का, वातावरण का, इन्वायरमेंट का जिक्र किया है। कवि का कहना है कि सवेर के टाइम और शाम के टाइम, प्रभात के टाइम और संध्या के टाइम चमेली के बेल पर लगे फूलों की शोभा का इन्होंने वर्णन किया है, जो कि संध्या के समय सूर्य की किरणें कैसे चमेली की फूलों को रंग लेती हैं, कैसे उनमें रंग भर जाता है, कितने अच्छे लगते हैं, कितने खुशबूदार होते हैं, वह कोई नहीं जानता कि बम्बरे बबरे आएंगे, इसे अपने गीतों से गहरी नींद में सुला देंगे। अर्थात भंवरे आते हैं रस लेने के लिए, लेकिन उस चमेली के फूलों में ही अपना जीवन खत्म कर देते हैं, गहरी नींद में सो जाते हैं। यदि फूल बंद होते हैं तो भंवरों की मृत्यु हो जाती है। चमेली की सुगंध और हरी भरी डालियां झूलती हुई प्रसन्नता से दिखाई देती हैं। बड़ा मनमोहक चित्रण है। कवि का कहना है कि ऐसा प्रतीत होता है कि तन और मन की जो सुध है वो खोकर हंस रही हो, खुशी मना रही हो, लेकिन प्रकृति की रूपी जो मालन है, अर्थात जो वातावरण है, वह मालन है। मालन होता है जो पौधों को पानी देता है, माली होता है एक मालिन होती है ना, पौधों को पानी देने वाला माली। जो प्रकृति का माली है, जिसने अपने हाथों से इन्हें संवारा है, उसकी प्रसन्नता और सुंदरता का क्या कहना कि वह क्या कमाल का होगा। इतने सुंदर फूल उन्होंने उगाए हैं, इतनी अच्छी प्रकृति का जो वातावरण है वह बनाया है। तो कवि जी कहते हैं कि हे चमेली, तुम ही बताओ कि तुम किस प्रकार प्रकृति से और अधिक सुख प्राप्त करोगी, तुम्हें कैसे सुख प्राप्त होगा। तो यह तो था बेटा हमारा प्रेम पथिक, जो प्रकृति के बारे में कवि ने अपनी कविता में कहा है। इसमें प्रमुख चमेली के जो फूल होते हैं उनकी शोभा का वर्णन किया है, प्रकृति की सौंदर्य का वर्णन किया है। साथ में जो भंवरे होते हैं फूलों का रस लेते हैं, फिर गहरी नींद में फूलों पर ही सो जाते हैं।
उनका वर्णन किया गया है। हरी भरी जो चमेली की डालियां हैं उनका वर्णन किया गया है। तो बिल्कुल छोटे, दोनों कविताएं बिल्कुल छोटी थी, इनके सिर्फ तीन तीन पद थे, तीन तीन पैराग्राफ्स थे, तीन तीन पद थे जो मैंने आपको करवाए हैं। तो संयम रखने के लिए, ध्यानपूर्वक सुनने के लिए आपका बहुत बहुत आभार। Thank you.